यह साधारण सी दिखने वाली चीज़ आम के पौधे को एक सुपर फलदार पौधे में बदल देगी। पूरे सीजन किसी भी तरह की बीमारी आपके आम के पौधे पर नहीं आएगी। फल पहले से कहीं ज़्यादा और बड़े साइज़ के आएंगे। जनवरी फरवरी में आम के पौधे पर फूल यानी कि बौर आने की शुरुआत हो जाती है और ये सही समय है कि आप अपने पौधे पर आप ट्रीटमेंट शुरू करें। तो आज मैं आपको जो तरीका बताने जा रहा हूँ ये एक पारंपरिक तरीका है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा असरदारक काम करता है। यह तरीका आप अक्टूबर नवंबर से लेकर जनवरी फरवरी तक अप्लाई कर सकते हैं या जब आपके पौधे पर फूल आने की शुरुआत हो जाए तब तक इसे कर लीजिए। आम से संबंधित और अधिक जानकारी के लिए आप हमें Instagram पर Home Garden वाईटी नाम से फॉलो कर लीजिए, वहां हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाते रहेंगे। तो जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूं इसे आप अक्टूबर नवंबर से लेकर फरवरी मार्च या फिर जब आपके पौधे पर फूल आने की शुरुआत होने लगे उस समय तक कर सकते हैं। गमले में भी और ज़मीन दोनों तरह के आम के पौधों पर यह काम करेगा। सबसे पहले पौधे के तने से थोड़ा दूर आप मिट्टी को देखिए, ये मिट्टी बहुत हार्ड हो गई है और अब जब कि फूल आएगा फल आएगा तो हमें पौधे में उर्वरक तत्व देने होंगे, खाद दवा देनी होगी। अगर इसी तरीके की हार्ड मिट्टी होगी तो ये सही नहीं रहेगा। तो आपको एक दो तीन इंच गहरी हल्की हल्की गुड़ाई कर लेनी है राउंड शेप में इस तरीके से, और इसे छोड़ देना है दो तीन घंटे के लिए। शुरू में मैंने जिस सॉल्यूशन को आपको दिखाया था उसे हम बनाएंगे। सबसे पहले आपके पास होना चाहिए आधा केजी चूना सफ़ेदी, जिससे हम घर वगैरह की पुताई करते हैं, वो लेना है फ्रेश आपको। ये पंद्रह से बीस ग्राम नीला थोथा तूतिया या कॉपर सल्फेट, और ये आपको पंसारी वालों की दुकान पे मिल जाएगा और ये काफ़ी ज़रूरी चीज़ है ये सॉल्यूशन बनाने के लिए। एक मिट्टी का गड़ा, ध्यान रखिए यहाँ पर आपको प्लास्टिक या लोहे या धातु के किसी बर्तन का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है। सबसे पहले जो हमने चूना लिया है वो अपने गढ़े में डालेंगे। मैं जो तरीका बताने जा रहा हूँ ना, ये केवल आम के लिए नहीं सभी पौधों के लिए काम करेगा। इसके बाद जो हमने कॉपर सल्फेट या नीला थोथा लिया है वो भी इसी में डाल देंगे। इस जो मिश्रण हम तैयार कर रहे हैं इसके लिए हमें अब लगभग दो के जी दो लीटर पानी, आधा के जी चूने के लिए दो लीटर पानी आपको इसमें डालना है। और अब इस पूरे सॉल्यूशन को थोड़ा सा मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से और इसे छोड़ देंगे चौबीस से अड़तालीस घंटे के लिए। दो दिन अगर आप इसे छोड़ दें उसके बाद ये बनकर तैयार होगा। और बीच-बीच में एक दो बार आप इसे किसी लकड़ी की सहायता से इस तरीके से मिक्स कर दीजिए। अब ये सॉल्यूशन जब तैयार होगा फिर हम इसे यूज़ करना आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले हमने जो आम के पौधे की गुड़ाई की थी वो मिट्टी तैयार है। और अब हम जो प्रक्रिया बताने जा रहे हैं ये आपके आम के पौधे से जो फल गिरते हैं उन्हें नहीं गिरने देगा। तो इसके लिए जो मिट्टी हमने खोदी है इस मिट्टी को हम हटा लेंगे पहले, इस तरीके से ऊपर कर लीजिए पौधे से, नीचे सरफेस जो है बिल्कुल साफ निकल आएगा कुछ इस तरीके का।
और अब हम रिचार्ज करेंगे पौधे को। इसके लिए सबसे पहले फिर एक हल्की गुड़ाई करेंगे, यानी कि जो सतह है उसे हम फिर ब्रेक करेंगे, क्योंकि अब हम इसमें जो fertilizer या जो चीज़ देने वाले हैं वो हमारे पौधे के जड़ों को तुरंत मिल जाए, क्योंकि अभी हमारा फल फूल बनने की तैयारी है तो तुरंत मिलनी चाहिए। तो मिट्टी हम खोदेंगे, कुछ इस तरीके से खोद ली है हमने मिट्टी, और फिर हमें पानी लेना है और छिड़काव कर देना है। ध्यान रखिए, जब फूल आता है पौधे पे तो पानी की मात्रा हम कम करते हैं, लेकिन हम अब पौधे में खाद देंगे, सॉल्यूशन देंगे, तो उसके लिए हमें मिट्टी को नमी युक्त बनाना है, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, इसके बाद आपको चाहिए कुछ ऑर्गेनिक कंपोस्ट खाद। यहाँ पर हमने गोबर खाद लिया है, आप कोई भी organic fertilizer ले सकते हैं, ऐसे वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट या काउडंग। दस वर्ष पुराना पौधा है हमारा, तो हमने 10 से 15 केजी लिया है। अगर आपका गमले में पौधा लगा है तो आप आधा केजी ले सकते हैं। इसके बाद जो हमने मिट्टी खोदी थी और पानी दिया था, इसके ऊपर कुछ इस तरीके से ये fertilizer हमें दे देना है। ध्यान रखिए, ये जो fertilizer है ना, ये पौधे के लिए अमृत का काम करेगा पूरे सीजन। आपके आम के पौधे से फल नहीं गिरेगा, फल का साइज़ पहले से कहीं ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और फल भी जो है ज़्यादा आएंगे। खाद को हमने दिया है, खाद को एक समान करना है और फिर पानी लेना है थोड़ा सा, फिर छिड़काव करना है, जिससे जो खाद के अंदर बैक्टीरिया हैं जो आ, वो अपनी प्रक्रिया चालू रखें और कार्बनिक पदार्थ बनाते रहें, जिससे पौधे को जो ज़रूरी पोषक तत्व हैं वो मिलते रहें। तो खाद के ऊपर एक बार फिर हम पानी का छिड़काव कर लेंगे इस तरीके से। आम, अमरूद, अनार, सेब, इनमें इस तरीके से आप खाद दे सकते हैं। ये अभी हम फलों को ज़्यादा बढ़ाने के लिए, फलों की संख्या ज़्यादा करने के लिए प्रक्रिया कर रहे हैं। इसके बाद जो मिट्टी हमने खोदी थी उस मिट्टी को ऊपर से कवर कर देंगे इस तरीके से। तो ये पहला चरण आपका जो है पूरा हो रहा है और मिट्टी को हम दबा देंगे, जिससे हमारी खाद जो है पौधे को मिलती रहे। अभी आपको इसमें पानी नहीं देना है जब तक फल बन ना जाए, छोटा-छोटा फल बन जाएगा तब पानी देंगे। ये वाली प्रक्रिया हमने पूरी की है, हमने खाद दे दिया है जिससे हमारा पौधा रिचार्ज हो गया पूरे सीजन के लिए। और इसके बाद जो ऊपरी मिट्टी थी हम इसे अच्छे तरीके से दाब देने दाब देंगे, ठोंक देंगे इस तरीके से। हमारा जो सॉल्यूशन है दो दिन हो गए ये बनकर तैयार है, सिंपल सा। ये सॉल्यूशन आपके पौधे पर किसी भी तरह की बीमारी को आने को रोकेगा, जैसे मेली बग है, चींटियां हैं, बग हैं जो कि पौधे से नीचे नी, नीचे से क्लाइंब होते हैं। आम के फूल में जो कीड़ा लगता है ना, वो इससे बिल्कुल नहीं आएगा। इसके अलावा जो तने में इल्ली लगती है वो नहीं आएगी। तो ये पारंपरिक तरीका है, इसे आपको दो बार इसी तरीके से पुताई करनी है। इस तरीके से आपका आम का पौधा तैयार हो जाएगा एक नए मजबूत पौधे के रूप में। फल बढ़िया आएगा, पहले से ज़्यादा फल आएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट कीजिएगा। अगर आप पहले से अप्लाई कर चुके हैं तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं।